मैं अनूप कुमार, राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला होली में बतौर लेक्चर ज्योग्राफी कार्यरत हूँ जिला चंबा में। और मैं अपने सभी 2555 एसएमसी अध्यापकों की तरफ से लाइव टाइम टीवी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि वो हमारी आवाज़ को सरकार तक जो है वो लगातार पहुँचाने का काम करें जी।
तो आज से पेनडाउन स्ट्राइक भी है, पिछले कल जो है बैठक यहाँ पर हुई थी, किस तरह से देखते हैं इस बैठक को भी और जो यहाँ पर चर्चा हुई अब कैबिनेट में नौ तारीख को होनी है?
देखिए, हमें मीडिया के माध्यम से ही पता चला है कि कल जो है वो सब कमेटी की बैठक हुई है और उसमें माननीय जो शिक्षा मंत्री जी हैं उन्होंने ये कहा है कि हमने जो वो चार प्रपोजल या चार सुझाव जो है वो एसएमसी टीचर्स के लिए दिए हैं, लेकिन एक्चुअल में जो फाइनल डिसीजन लेना होता है वो कैबिनेट को लेना होता है और हम कैबिनेट का वेट करेंगे कि क्योंकि हमारी मांग सिर्फ नियमितीकरण को लेकर है और उसके लिए सरकार क्या ठोस कदम उठाती है उसका जो परिणाम, उसका जो रिजल्ट कल कैबिनेट डिसीजन में ही होगा जी।
चर्चा ये भी है कि एसएमसी टीचर्स को जो है जो वेतन है, जो अनुबंध जो कर्मचारी है उसके बराबर यहाँ पर दिया जाएगा। अगर नियमितीकरण को छोड़कर वो वेतन आपका बढ़ाते हैं तो क्या आप अपनी जो ये संघर्ष छोड़ेंगे या हड़ताल जारी रहेगी आपकी? अगर ऐसा विकल्प आपको मिलता है तो।
देखिए जी, देखिए जी, हमारा बारह वर्षों का लंबा टेन्योर हो गया सेवा देते हुए और अब बात सिर्फ पैसे की नहीं है, इसलिए हमारा जो मुख्य, हमारी जो मुख्य मांग है वो नियमितीकरण को लेकर है और पैसे बढ़ाना कोई नियमितीकरण की राह में कोई वो प्रोसेसिंग नहीं है, ठीक है। अगर सरकार कॉन्ट्रैक्ट देती है, नियमितीकरण देती है, वही हमारा जो है वो आखिरी, हाँ जी, यही मांग है।
इनकी बस एक ही आपकी जो मांग है उसमें डटे यहाँ पर सर आप
बिल्कुल जी, बिल्कुल।
मेरा नाम हरीश कुमार, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट चंबा। जैसा कि सभी को पता ही है कि एसएमसी शिक्षक लगातार तेरह दिनों से यहाँ पर अनशन पर बैठे हुए हैं, लेकिन अभी तक सरकार की ओर से कोई भी सकारात्मक कदम नहीं उठाया गया है। यदि बात की जाए कैबिनेट सब कमेटी की, तो जैसे कि मीडिया के माध्यम से हमें पता चला है कि जो सब कमेटी की बैठक हुई है उसमें चार विकल्प दिए हुए हैं और ये जो चर्चा है ये कैबिनेट में जाएगी आगे। तो हमारा तो मुख्यमंत्री महोदय जी से यही निवेदन रहेगा कि हमारी एकमात्र मांग है वो है नियमितीकरण, जो कि हमें अब बहुत ही जल्द चाहिए, क्योंकि 12 वर्ष लगातार सेवा में रहना बहुत बड़ी बात होती है और हम इतने इंटीरियर इलाके में दूर दराज के क्षेत्रों में सेवाएं दे रहे हैं जहां पर कोई भी शिक्षक जाने से मना कर देता है। अगर जाता भी है कोई तो एक दिन के बाद वो अपनी ट्रांसफ़र करा लेता है। तो जो हमारी मुख्य मांग है, जो कि कल कैबिनेट बैठक भी है, हमारा सभी कैबिनेट मंत्रियों से अनुरोध रहेगा, मुख्यमंत्री जी से विशेष रूप से अनुरोध रहेगा कि हमारी मांग को जल्द पूरा किया जाए।
विकल्प की अगर हम बात करें, विकल्प बार बार वही बात सामने निकल के आ रही है, कोई विकल्प और कोई आपको दिया जाता है, आपको बोलेंगे नियमितीकरण नहीं है, आपको और कोई विकल्प दे देते हैं, तो क्या उसमें सहमति बन पाएगी? क्या रहेगा अगला जो है आंदोलन का रुख कहाँ तक रहेगा आपका?
देखो, हमारा जिस जिस तरह से हम, हमारा एक ही नारा है कि एक ही मांग, एक ही नारा, नियमितीकरण हक हमारा। क्योंकि लगातार 12 वर्ष एक बहुत ही लंबा पीरियड होता है। इससे पहले जितनी भी भर्तियाँ हुई, पीटीए, पैट, पैरा, ईजीएस, जितनी भी मैं अस्थायी भर्तियों की बात की जाए, सबसे लंबा जो पीरियड लिया गया है वो एसएमसी शिक्षक का है। इसलिए मैं इसी बात पर अभी भी हम राज्य कार्यकारिणी कायम है कि हमें सिर्फ और सिर्फ नियमितीकरण चाहिए।
इनकी एक ही डिमांड।